Economics के एक नए टॉपिक के साथ आपका पुनः स्वागत है। लोक वित्त या लोक राजस्व बुक का यह टॉपिक है, Public Finance का यह टॉपिक है और टॉपिक का नाम है कराधान या करारोपण के सिद्धांत, इसी को करारोपण के नियम भी कहते हैं। तो बात यहाँ पे करते हैं कि जो करारोपण है या कराधान है, कर कौन लगाता है, जिससे कि सारे के सारे जो सिद्धांत हैं या जो नियम हैं हमारी समझ में आसानी से आ जाएं। तो टैक्स जो लगाती है देश की जनता पर, वो सारा का सारा जो अधिकार है वो सरकार का है। किसका है? सरकार का है। सरकार कर क्यों लगाती है, टैक्स क्यों लगाती है? इसलिए लगाती है क्योंकि सरकार को विकास कार्य करने हैं, रोड बनानी है, ठीक है, बिजली की व्यवस्था करनी है, शिक्षा की व्यवस्था करनी है, तो इसके लिए सरकार को चाहिए पैसा। तो सरकार के पास कोई अपनी फैक्ट्री नहीं है कि वो वहाँ पर पैसों का अंबार लगा सके या उसे अर्जित कर सके, उसको कमा सके। तो सारा सारा जो काम है वो टैक्स के द्वारा करती है और लोगों पर टैक्स लगाती है, और जो टैक्स लगाती है उससे जो पैसा आता है गवर्नमेंट के पास, उसी को फिर क्या करती है, जन कल्याण के कार्यों पर खर्च करती है। ओके, यहाँ तक तो बात सिंपल हो गई। अगली बात आती है कि कराधान या करारोपण के सिद्धांत क्या बतलाते हैं सरकार को। ये बतलाते हैं कि सरकार की कर प्रणाली कैसी होनी चाहिए। तो ये क्या बतलाते हैं कि सरकार की जो कर प्रणाली है ऐसी होनी चाहिए कि जो जनता के लिए सुविधाजनक हो, जनता के पक्ष में हो, उनको किसी प्रकार का ज़्यादा कष्ट का सामना न करना पड़े और साथ में वह खुशी खुशी से कर हमें दे दे, और जो कर इनको प्राप्त होंगे फिर ये आसानी से उसको खर्च कर सके। तो इससे क्या होगा, ना जनता को दिक्कत और ना सरकार को दिक्कत। ये सिद्धांत ये बतलाते हैं। आगे बात करते हैं कि जो करारोपण के सिद्धांत हैं, अर्थात कितना कितना कर लेना चाहिए, कैसा लेना चाहिए, तो इस सिद्धांत को देने का पहला जो श्रेय जाता है वो जाता है एडम स्मिथ को, जो कि अर्थशास्त्र का जनक भी है। उसने कौन सी पुस्तक लिखी थी, ये तो बच्चा बच्चा जानता है जो इकोनॉमिक्स पढ़ता है, wealth of nations. Wealth of nations Hindi में भी लिखा हुआ है। इसी बुक में उसने करारोपण के सिद्धांतों की भी बात की है और चार सिद्धांत दिए हैं उसने करारोपण के, चार सिद्धांत दिए हैं कर लगाने के। और यह अर्थशास्त्र में कर प्रणाली के अंदर चार महत्वपूर्ण स्तंभ, पिलर कहलाते हैं। जैसे पुल होता है ना, किसके ऊपर टिका होता है? पिलर के ऊपर टिका होता है। बड़ी बड़ी बिल्डिंगें जो हैं किसके ऊपर टिकी है? पिलर के ऊपर टिकी हैं। तो ये भी वैसे ही पिलर हैं, ठीक है, कि जो टैक्स को थामे हुए हैं। यदि सरकार अच्छा टैक्स लगाती है तो उसको थाम के रखेंगे, और ये नहीं लगाया तो पुल नीचे धड़ाम हो जाएगा। अर्थात पुल के पिलर नहीं है तो पुल नीचे। तो इस प्रकार से गवर्नमेंट इन नियमों का पालन नहीं करती है तो टैक्स जो की प्रणाली है या जो सरकार जो टैक्स वसूल करना चाहती है वो भी नहीं प्राप्त कर पाएगी। अब इसके सिद्धांत कौन कौन से हैं, चार देखो भैया। पहला सिद्धांत है समानता का सिद्धांत, दूसरा उसका सिद्धांत है निश्चितता का सिद्धांत, तीसरा है सुविधा का सिद्धांत और चौथा है मितव्ययता का सिद्धांत। तो कुल मिलाकर ये चार जो सिद्धांत हैं ये एडम स्मिथ के द्वारा दिए गए हैं। इन सिद्धांतों को आपने याद करना है, लिखिए, नोट्स बनाइए, तभी जाके काम चलेगा, सुनने से कुछ नहीं होने वाला है। अब एक एक कर चर्चा करते हैं कि समानता का सिद्धांत का क्या अर्थ है। तो जो एडम स्मिथ था उसका मानना था कि देश का जो हर नागरिक है उसको कर देना अनिवार्य है या उसे कर देना चाहिए अपनी योग्यता के अनुसार। अब यहाँ पे योग्यता का मीनिंग ये नहीं है वो कितना पढ़ा लिखा है, अर्थात उसकी जो इनकम है, आय, उसके हिसाब से उसको कर देना चाहिए। अब क्यों देना चाहिए? उसने कहा यदि सरकार को अपना जो खर्चा चलाना है तो वो किससे चलाएगी? टैक्स से चलाएगी भाई। तो इसलिए प्रत्येक नागरिक को एडम स्मिथ के अनुसार अपनी योग्यता के अनुसार कर देना चाहिए। ओके जी, अपनी योग्यता के अनुसार क्या है कि जो जितना कम कमाता है उसको उतना कम टैक्स देना है, उतना कम कर देना है, और जो ज़्यादा कमाता है उसको ज़्यादा टैक्स गवर्नमेंट को देना है। ये सिद्धांत बतलाता है, समानता का सिद्धांत, कैनन ऑफ इक्वलिटी। दूसरा सिद्धांत क्या कहता है भाई? निश्चितता का सिद्धांत। जो कर प्रणाली है वो निश्चित होनी चाहिए कि कर कितना देना है, अर्थात कर की दर निश्चित होनी चाहिए, कर का कब कब लिया जाना है, अर्थात जनता ने कब भुगतान करना है, कहाँ करना है, ये सारी चीज़ें पहले से निश्चित हो जानी चाहिए। इससे दो फायदे हैं भाई, एक तो आदमी जिस पर कर लग रहा है उसको पता रहेगा कि कर की दर क्या है, ठीक है, कहाँ देना है, कब देना है, तो पहले से सतर्क रहेगा और पैसा इकट्ठा करके रहेगा, मुझे कर देने ही देने हैं, ठीक है जी, तो भी निश्चित है कि मुझे देना ही देना है। अगला, गवर्नमेंट भी निश्चित हो जाएगी कि इतना पैसा हमें प्राप्त होना ही होना है, ठीक है, तो दोनों के लिए फायदा है। तो कर प्रणाली कैसी होनी चाहिए? निश्चित होनी चाहिए कि कर की दर कितनी होनी चाहिए, कितना भुगतान करना है, कब करना है, कहाँ करना है, ये सारी बातें पहले से ही निश्चित होनी चाहिए, जिससे कि जनता को परेशानी का सामना न करना पड़े। तीसरा सिद्धांत है सुविधा का सिद्धांत। सुविधा किसको होनी चाहिए? लोगों को सुविधा होनी चाहिए, अर्थात सरकार को कर उस समय लगाना चाहिए जबकि लोग सुविधा पूर्वक करों को आसानी से दे सकें। और यदि लोगों को असुविधा होती है तो उस समय नहीं लगाना भैया, उस समय टैक्स नहीं लगाना है। अर्थात कर कब लगाना है? माना किसान है और किसान के अभी फसल बोई जा रही है और उस वक्त तुमने टैक्स लगा दिया तो कहाँ से देगा पहले? अभी तो उसकी कमाई तो हुई नहीं ना, अभी तो फसल बो ही रहा है, तो कब देगा वो टैक्स? कि जब उसकी फसल बिक जाए भाई, उसकी फसल बिक जाए तब उसे टैक्स ले लीजिए, ठीक है। तो तब जाके क्या होगा?
उसको सुविधा होगी, ठीक है। अब इसी के अलावा कि व्यक्ति किसी भी वस्तु के प्रोडक्शन करता है, दुकानदार है, कोई व्यक्ति है, तो उस पर टैक्स कब लगाना है भाई? कभी वस्तु आई नहीं, ये बनी नहीं और उसको तुमने टैक्स लगा दिया, नहीं, जब वो बेचेगा उसको तब उस पर टैक्स लगाना चाहिए। तो उससे क्या होगा कि उसके पास पैसा आ गया तो पैसा कर के रूप में देने में उसको भी मुश्किल नहीं होगी, ठीक है जी। इसलिए सुविधा होनी चाहिए किसको? जनता को। इसलिए सुविधा अनुसार कर लगाए, और यदि नहीं लगाएगा टैक्स सुविधा अनुसार तो क्या होगा, सरकार को पैसे की प्राप्ति नहीं होगी और सरकार अपना काम ठीक ढंग से नहीं कर पाएगी बिना पैसों के। चौथा सिद्धांत है भाई मितव्ययता का सिद्धांत। मितव्ययता मीन्स क्या होता है कि खर्चे कम से कम होने चाहिए टैक्स को इकट्ठा करने में। कि टैक्स यदि सरकार क्या करती है, अपने कर्मचारियों से इकट्ठा करवाती है तो उसको खर्च करने की लागत कम से कम होनी चाहिए, ठीक है जी। और यदि लागत ज़्यादा होगी तो सरकार को फायदा नहीं होगा। तो करों को इकट्ठा करने की लागत कम होनी चाहिए, ये सिद्धांत कहता है। देखो भाई कैसे होता है कि माना बात सौ रुपये गवर्नमेंट क्या करती है, टैक्स वसूल करती है, लेकिन इस पर जो कर्मचारी हैं जिनको वेतन देना है उस पर खर्चा कितना होता है, पचास रुपया होता है। करों को इकट्ठा करने में जो कर्मचारी डिपार्टमेंट में लगे हुए हैं, जो विभाग लगे हैं, उनको जो तनख्वाह देनी है, जो वेतन देना, जो सैलरी देनी है, वो दे दी पचास, और उन्होंने पैसा कितना इकट्ठा किया, सौ। तो समझ लीजिए ये मितव्ययता का सिद्धांत है। खर्च हो गया और पचास रुपये बच जाएगा, तब जाके सरकार क्या करेगी, काम करेगी। और क्या होगा कि भाई सौ रुपये इकट्ठा करने हैं और इन्होंने एक सौ पचास रुपया खर्च कर दिया, अर्थात टैक्स जो है, कर जो है वह कम प्राप्त हुए और खर्चा आ गया एक सौ अर्थात पचास रुपये का घाटा होगा भैया, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कुल मिलाकर करों को इकट्ठा करने की जो लागत है कम से कम होनी चाहिए। ये इसको हम दूसरे रूप में कह सकते हैं, कर ज़्यादा आना चाहिए और उस पर जो व्यय हो रहा है कर्मचारियों पर वेतन जो दिया जा रहा है वो कम होना चाहिए। ओके, ये चार सिद्धांत आपने याद रखने हैं, इनको रट कीजिए, ठीक है जी, और समझिए भी कि ये सिद्धांत क्या क्या कहते हैं। लिखिए, पढ़िए, जो हम पहले से कह रहे हैं, केवल सुनने से काम नहीं चलेगा। इन चार सिद्धांतों के अलावा इसके बाद अन्य अर्थशास्त्रियों ने भी कराधान के, करारोपण के सिद्धांत दिए हैं, वो सिद्धांत कहलाते हैं अन्य सिद्धांत, ठीक है। इसमें कौन-कौन से सिद्धांत आते हैं, बहुत सारे सिद्धांत हैं इसमें, तो एक एक कर बात कर लेते हैं। पहला है उत्पादकता का सिद्धांत। कोई जरूर नहीं है कि पहला आगे पीछे भी कर सकते हैं आप। उत्पादकता का सिद्धांत।
कि कर कैसे होने चाहिए? उत्पादक होने चाहिए, उत्पादन करने वाले होने चाहिए। तो इसका अर्थ क्या है कि इसका अर्थ है कि टैक्स से सरकार को इतना पैसा मिल जाना चाहिए कि जिससे सरकार आसानी से अपना खर्च चला सके, मतलब उसके पास इतनी आय हो जानी चाहिए कि उसके व्यय को पूरा कर सके। ठीक है, इसलिए कहा उत्पादकता का सिद्धांत। और टैक्स की राशि बहुत कम हुई तो क्या रहेगा देश? तो फिर तो गरीब ही रहने वाला है। क्या रहने वाला है? गरीब रहने वाला है। तो उत्पादकता का सिद्धांत को फॉलो करना है आपने। तो उत्पादकता और दूसरा है लोच का सिद्धांत। जो कर प्रणाली है देश की वो कैसी होनी चाहिए? लोचशील होनी चाहिए। लोचशील कैसे होनी चाहिए? रबड़ देखा होगा आपने, खींचो तो तन जाता है, छोड़ो तो अपनी जगह पहुंच जाता है। तो कर प्रणाली कठोर नहीं होनी चाहिए कि लोगों से 50% की दर से कर वसूल करना ही करना है। ठीक है, तानाशाह ने कह दिया 50% से टैक्स इकट्ठा करो लोगों से, चाहे कोई भी उनको कष्ट हो जाए, चाहे वो मर ही जाए। ठीक है जी, तो करना है तो करना है। लेकिन यहाँ पर बात क्या की जा रही है कि लोच का सिद्धांत होना चाहिए। अर्थात कर प्रणाली ऐसी होनी चाहिए कि सरकार को लगे कि भाई करों की जो दर है कम है तो मैं इसको बढ़ा सकूं, जिससे कि ज़्यादा पैसा हमारे पास आ सके। और यदि सरकार को लगे कि देश में भाई विपरीत परिस्थितियां चल रही हैं, जॉब चले गए, तो टैक्स की दर को घटा दे, कर की दर को घटा दे, तो इससे किसको फायदा होने वाला है? लोगों को फायदा होने वाला है। तो कर प्रणाली ऐसी होनी चाहिए कि जिसमें परिवर्तन करके करों को बढ़ाया जा सके या घटाया जा सके। ये कहता है लोच का सिद्धांत। ठीक है जी, रिजिड नहीं होना है, कठोर नहीं होना है। तो ये दो सिद्धांत, उत्पादकता का सिद्धांत और लोच का सिद्धांत, ये जो दो सिद्धांत दिए करारोपण के, ये किसने दिए, इनको भी याद रखना है। ये दोनों के लिखे मेरे प्रोफेसर बेस्टेबल, प्रोफेसर बेस्टेबल एक नंबर, दूसरा नंबर फिर मैंने उसका नाम रिपीट कर दिया, प्रोफेसर बेस्टेबल। तो एक और दो, और एक और दो इसलिए लिखा है कि उत्पादकता का सिद्धांत और लोच का सिद्धांत एक ही इकोनॉमिस्ट के द्वारा दिए गए हैं, और इकोनॉमिस्ट का नाम है प्रोफेसर बेस्टेबल। कितना अच्छा नाम है भाई, प्रोफेसर बेस्टेबल, मतलब बेस्ट तो पहले ही हो गया वो। ठीक, अब आगे बात करते हैं। तीसरा जो सिद्धांत हमारे पास है यह है कोमलता एवं पर्याप्तता का सिद्धांत। कोमलता की जो कर प्रणाली होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए? कोमल, सॉफ्ट होनी चाहिए। इसी के साथ पर्याप्त भी उसमें पैसा आ जाना चाहिए। तो पहले हम हेडिंग को पढ़ लें, कोमलता एवं पर्याप्तता का सिद्धांत। और कोमलता और पर्याप्तता का सिद्धांत किसने दिया इसको भी जान लेते हैं पहले। देखो भाई, तीसरे नंबर पर लिखा, यहाँ मैंने लिखा फिंडले सिराज ने। किसने दिया है सिद्धांत? फिंडले सिराज ने दिया है। और ये सिद्धांत क्या कहता है? कोमलता एवं पर्याप्तता का। ये सिद्धांत कहता है जो कर प्रणाली होनी चाहिए वो कोमल सरल होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? सरल होनी चाहिए, जिससे कि कर देने वाले को असुविधा ना हो, वो विरोध ना करे। क्योंकि हमने अधिकतम सामाजिक कल्याण के सिद्धांत में पढ़ा है कि कर जब सरकार लगाती है तो लोगों को कष्ट होता है, त्याग करना पड़ता है, तो ज़्यादा कष्ट न हो भाई, ठीक है। तो कर प्रणाली कैसी होनी चाहिए? कोमल होनी चाहिए। कर की दरों में यहाँ पे भी परिवर्तन होना चाहिए। ज़्यादा कर यदि लगते हैं गवर्नमेंट को, लगता है कि ज़्यादा हो गए भाई, लोग विरोध कर रहे हैं तो उसको घटाया भी जा सके, और कम है तो उसको भी बढ़ाया जा सके। यही बात हो रही है। अगली बात हो रही है पर्याप्तता, अर्थात टैक्स से इतनी राशि जरूर आ जानी चाहिए भाई कि जिससे कि सरकार का खर्चा चल सके, सरकार का खर्चा चल सके। माना कि सरकार का खर्चा है भाई कि पच्चीस रुपये सरकार को चाहिए भाई, इतना विकास काम के लिए हमें पैसा चाहिए ही चाहिए भाई कम से कम, तो इतना पैसा इकट्ठा जरूर हो जाना चाहिए, पच्चीस रुपये जरूर इकट्ठा हो जाना चाहिए, ठीक। तो ये कहता है कोमलता एवं पर्याप्तता का सिद्धांत। चौथा नंबर का सिद्धांत है विविधता का सिद्धांत, ठीक है, डाइवर्सिटी। विविधता का सिद्धांत क्या कहता है कि जो कर प्रणाली है, सरकार एक ही कर न लगाए, माना कि इनकम टैक्स लगा दे, आय कर लगा दिया, ठीक है, ये निगम कर लगा दिया या संपत्ति कर लगा दिया, ठीक है, भूमि कर, भवन कर, ये जो भी है, तो एक टैक्स लगाने से सरकार के पास इतना पैसा नहीं आने वाला है कि उसका खर्चा चल सके। तो इसलिए सरकार को एक कर की जगह ज़्यादा कर लगाने चाहिए। तो ज़्यादा टैक्स लगाएगी, अर्थात कर प्रणाली में अलग-अलग दरों से अलग-अलग वस्तुओं सेवाओं पर, ठीक है, या लोगों पर कर लगाया जाएगा, तो ज़्यादा पैसा गवर्नमेंट के पास आएगा। ये कहता है विविधता का सिद्धांत, ठीक है, कैनन ऑफ डाइवर्सिटी। कुल मिलाकर ये सिद्धांत इस ओर ध्यान दिलाता है कि जो कर प्रणाली है वो होनी चाहिए बहुकर प्रणाली। कैसी कर प्रणाली होनी चाहिए? बहुकर, मतलब एक से ज्यादा कर लोगों पर लगाने चाहिए। किसको? हमको नहीं भैया, हमें अधिकार नहीं है, सरकार लगाती है सारा का सारा। ये हो गया विविधता का। अगला देखिए पांचवा नंबर का जो है वो क्या है, यहाँ पे देखिए सरलता का सिद्धांत। क्या है? सरलता का सिद्धांत। तो सरलता का सिद्धांत जो दिया है वो दिया है आर्मिटेज स्मिथ ने। किसने दिया है? आर्मिटेज स्मिथ ने दिया है, ठीक है। उधर एडम स्मिथ आ गया और इधर हो गया आर्मिटेज स्मिथ। इसने कहा सरलता का सिद्धांत, जो कर प्रणाली है वो कैसी होनी चाहिए? बिल्कुल सरल होनी चाहिए, सरल होनी चाहिए। मतलब जैसे हम इनकम टैक्स जमा करते हैं, कोई टैक्स जमा करते हैं तो क्या करना पड़ता है? हमें सीए के पास जाना पड़ता है, ठीक है। तो फिर सारा हिसाब किताब सार बल का रखना पड़ता है।
तो यहाँ पर क्या होती है, आदमी को दिक्कत होती है, अरे भैया इतना हिसाब किताब कौन रख रहा है, ठीक है, फिर वहाँ जाना पड़ेगा, गाड़ी से जाएंगे, इतने दिन लग जाएंगे, फिर सरकार क्या करती है इनके अंदर आपको टैक्स जमा करनी है। तो ये कह रहा है कि कर प्रणाली बहुत ही सरल होनी चाहिए, आम आदमी भी जो कर दे रहा है उसका फॉर्म भर सके। ऐसा नहीं कि ऐसे ऐसे वर्ड लिखे हैं फॉर्म के अंदर कि व्यक्ति के समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, और उसको फिर क्या करना, सीए रखना पड़ रहा है, फिर उसको या वकील की सहायता लेनी पड़ रही है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। कुल मिलाकर क्या होना चाहिए, सरल होनी चाहिए कर प्रणाली, ठीक है जी। आसान से आसान शब्दों में कहें कि हर व्यक्ति के समझ में आ जाना, जिस पर टैक्स लगता है वह टैक्स को दे सके, फॉर्म भरने में उसको असुविधा ना हो, ज़्यादा वह दांव पेंच उसको न करना पड़े और सीए की ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा फीस उसको चुकानी पड़े। ये बात यहाँ पर कही जा रही है। अगला जो सिद्धांत है वह है समन्वय का सिद्धांत, कोऑर्डिनेशन, कि सरकार अर्थात स्थानीय सरकार, राज्य सरकार, केंद्र सरकार द्वारा विभिन्न प्रकार के कर लगाए जाते हैं, ठीक है। तो स्थानीय सरकार को पता है, है कि मुझे कितना टैक्स लगाना है, ऊपर से अगला टैक्स किसने लगा दिया, राज्य सरकार ने लगा दिया, उसके बाद एक केंद्र सरकार ने लगा दिया। तो इनके विभागों के बीच क्या होता है, तालमेल नहीं होता है भाई, तालमेल नहीं होता है, तो जिसका खामियाजा जनता को भुगतना पड़ेगा। तो इसलिए क्या होना चाहिए, जो टैक्स लगाया जा रहा है कि माना कि सेंटर ने लगा दिया, केंद्र सरकार ने लगा दिया, तो उसके बाद ये नहीं कि फिर राज्य ने लगा दिया, फिर स्थानीय वाले ने भी लगा दिया, ठीक है, अदर स्तर पर लग गया और व्यक्ति को कई बार कर देना पड़ रहा है। तो इसलिए जो कर लेने वाले डिपार्टमेंट हैं उनमें समन्वय होना चाहिए कि हमने कर ले लिया भैया, अब आप, आप मत लेना, ठीक है। और पता चला कि एक दूसरे के बारे में जानकारी नहीं है तो टैक्स वसूल कर रहे हैं, तो इससे व्यक्ति को कई बार कर देना पड़ेगा। क्या देना पड़ेगा, कर देना पड़ेगा। तो इसलिए व्यक्ति को कर ज़्यादा बार न देना पड़े, मतलब एक ही बार देना पड़े। तो इसलिए विभिन्न जो सरकारी विभाग हैं उनके बीच समन्वय होना चाहिए। समन्वय करता है उनको एक दूसरे के बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है जी। अगली बात करते हैं एक रूपता का सिद्धांत। क्या है, एक रूपता। एक रूपता का अर्थ ये नहीं है कि सब लोगों पर एक ही दर से कर लगाया जाए, कि थर्टी है थर्टी से ही लगाया जाए, ठीक है जी, चाहे गरीब है चाहे अमीर है, इसका मीनिंग ये नहीं है। यहाँ पर है कि जो कर प्रणाली है वह या उसका जो उद्देश्य है वो सामान्य होना चाहिए, ठीक है। जो लोगों पर कर लगाया जाए उसमें एक रूपता करता है कि विभिन्न जो वर्ग हैं जिनकी इनकम अलग अलग है उन पर कर अलग अलग ढंग से लगाया जाना चाहिए। तो ये बात करता है कि समानता के सिद्धांत की बात करता है। जो एक रूपता की बात आ रही है ना, तो ये समानता की बात कर रहे हैं। एक रूपता माने गरीब पर कम टैक्स, अमीर पर ज़्यादा, मध्यम वाले पर थोड़ा और अमीर से कम, इस प्रकार से होना चाहिए। और साथ में इतना जटिल नहीं होना चाहिए कि बहुत इसका हिसाब किताब जटिल हो जाए, हिसाब किताब रखना बड़ा कठिन हो जाए, ये सिद्धांत कहता है एक रूपता का सिद्धांत। अब जो एक रूपता का सिद्धांत है ये किसने दिया भाई? ये दो अर्थशास्त्री ने दिया है, यहाँ पे लिखा हुआ है सातवें नंबर पर, ठीक है जी, क्योंकि सातवें नंबर यहाँ पे लिखा है इसलिए सुविधा के लिए हमने यहाँ लिख दिया कोनाल्ड एवं नित्ती, कोनाल्ड एवं नित्ती के द्वारा एक रूपता का सिद्धांत दिया, इसलिए मैंने सात लिखा यहाँ पे, ठीक है जी। तो अगला जो सिद्धांत है छह सात और आठवें नंबर का हमारे पास सिद्धांत आ गया वांछनीयता का सिद्धांत, डिजायरेबिलिटी। अब वांछनीयता का सिद्धांत क्या कहता है भैया कि सरकार को ये पता होना चाहिए कि जब देश में अकाल चल रहा है, ठीक है, भूखमरी चल रही है, बेरोजगारी ज़्यादा है, तो टैक्स की दर को घटाना चाहिए। तो इसमें ध्यान रखना पड़ेगा सरकार को कर लगाते समय उचित और अनुचित का ध्यान। यदि सरकार को लगता है कि जो कर हम बात कर रहे हैं इसमें देखते हैं भाई, इसमें कर जो लगा रहे हैं किसी क्षेत्र में तो कर देने में वहाँ के लोग सक्षम है कि नहीं है, तो उचित और अनुचित का ज्ञान ये दिलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर बात आ रही है कि उचित ढंग से कर लगाना चाहिए, ठीक है, ये यदि दे सकती है तो लगाना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा यदि सरकार को लगता है कि ये जो टैक्स हम लगा रहे हैं एक्स्ट्रा, इस टैक्स के बिना भी काम चल सकता है, तो ये वांछनीयता की बात है कि टैक्स कैसा होना चाहिए, वांछनीय होना चाहिए, उचित होना चाहिए, कुल मिला के जनता के पक्ष में होना चाहिए कि जिससे कि लोगों को कष्ट का सामना ना करना पड़े। जब लोगों को कष्ट का सामना ना करना पड़ेगा तो पैसे उनके पास बचेंगे। ओके जी, तो ये डिजायरेबिलिटी या वांछनीयता का सिद्धांत हो गया। तो कुल मिलाकर देखिए आप, बहुत सारे सिद्धांत हमने आपको बताए। एडम स्मिथ से स्टार्ट किया था, तो ये चार सिद्धांत आपने याद करना है, ठीक है जी। फिर उसके बाद यहाँ पर हमने बहुत सारे सिद्धांत आपको बताए हैं और जो चलते चलते कहाँ तक चले गए, आठ नंबर तक चले गए हैं। इतने कठिन नहीं है, बहुत सरल है, हेडिंग है, बाकी हमने आपको विस्तार से बता दिया है। तो ये हेडिंग आप याद कर लीजिए, हेडिंग आपने याद कर दी तो फिर आगे का रास्ता पकड़िए, आगे का रास्ता पकड़िए कि किस प्रकार से हम इनके बारे में लिख सकते हैं अपने शब्दों में। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, न कि किताब से रट कर, रटने से तो बीच में भूल पड़ जाती है। तो समझना है भाई, जिससे कि जब भी परीक्षा हो तो उसको लिख सकें। और यदि जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, अब आता है कि भाई ये वाले सिद्धांत किसने दिए, तो कब, जब ये चार सिद्धांत हमने पढ़ रखे होंगे तो किसने दिया भाई समानता का सिद्धांत, या सबसे पहले किसने दिया, तभी जाके हम लिख सकते हैं या आंसर दे सकते हैं कि जब कि हमने एडम स्मिथ को पढ़ा हो, इस टॉपिक को पढ़ा हो।
कितने सिद्धांत दिए उसने? जब हमें पता है कि चार सिद्धांत दिए उसने। कौन कौन से सिद्धांत हैं कि जब हमने इसको पढ़ा हो, लिखा हो, याद किया हो, तब जाके ये हमारे लिए लाभकारी होंगे। ये जो सिद्धांत हैं सरकार के लिए तो लाभकारी हैं ही, बताए जा रहे हैं, और हम भी जनता है, हमसे भी सरकार क्या करती है, टैक्स लेती है, आपसे भी लेती है। यदि आप चुकाने में असमर्थ हैं तो भविष्य में लेगी। तो जैसे यहाँ पर फायदे की बात की जा रही है टैक्स से, ठीक है, कि जनता को भी फायदा होना चाहिए और सरकार को भी फायदा होना चाहिए। तो इस पढ़ाई लिखाई से फायदा किसको होना चाहिए? आपको होना चाहिए भैया, ठीक है जी, आपको होना चाहिए। तो इस प्रकार से एक कराधान या करारोपण का जो टॉपिक है हमारा यहीं पर समाप्त होता है।